Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ सूजी की एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी, जिसे आप ब्रेकफास्ट या इवनिंग में कभी भी बना सकते हैं। बहुत ही इजी एंड डिलीशियस रेसिपी है ये। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस रेसिपी को। इसके लिए मैंने यहाँ पे लगभग एक कप रवा लिया है, यानी कि सूजी ली है, और इसे हम अच्छे से छान लेंगे। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप फ्रेश कर्ड, और इसके साथ ही मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच नमक और थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप पानी। और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक स्मूथ बैटर तैयार कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे लगभग आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। अब आप देख रहे हैं कि इसे रखे हुए आधा घंटा हो चुका है और जो हमारी सूजी है वो अच्छे से फूल चुकी है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी ग्रेट करी हुई गाजर, कटी हुई शिमला मिर्च, कटे हुए टमाटर और कटे हुए प्याज। आप चाहें तो और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। इन सब सब्जियों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे, क्योंकि जो हमारा मिक्सचर है वो काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। एक स्मूथ कंसिस्टेंसी हमें इसकी बनानी है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, बिल्कुल ऐसी ही कंसिस्टेंसी आपको इस बैटर की बनानी है। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ इनो। इसमें लगभग एक पैकेट हम इनो का ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे जो आपके पैनकेक्स हैं वो बहुत ही फ्लफ़ी बनेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लिया है और इसे हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और इस पर हमने जो बैटर बनाया है वो पोर करेंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे। अच्छे से फैलाने के बाद हम इसे ढक देंगे और दो से तीन मिनट तक इसे लो फ्लेम पे हम ऐसे ही पकाएंगे। अब हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं। आप देख रहे हैं कितना अच्छे से ये पक चुका है एक साइड से। ऐसे ही हम इसे दोनों साइड से पकाएंगे और बीच में कट लगा देंगे। और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा देसी घी। आप चाहें तो बटर भी ऐड कर सकते हैं।
सेंटर में कट लगाने से ये अंदर से भी बहुत अच्छे से पक जाएगा और ऐसे ही हम इसे दोनों साइड से पलट कर अच्छे से पका लेंगे। अब ये हमारा रवा पैनकेक बनके तैयार है। आप इसे रवा पैनकेक, rava omelet कुछ भी बोल सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है ये। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।